Hello friends, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे BENEFIT OF SEX के बारे में कि जो लोगों के सेक्सुअल इंटीमेसी है, जो आ, मतलब लोगों के बीच में जो ये एक रिएक्शन है, जो एक आवश्यकता है लोगों की, इसका अपना क्या एक क्लिनिकल एस्पेक्ट है और हार्मोनल लेवल पे, भावनात्मक लेवल पे क्या फ़ायदे होते हैं इसके और ये क्यों ज़रूरी है और इसको हम आ, कैसे समझें और इसको हम कैसे नॉर्मलाइज रखें लाइफ में, ये हम बात करेंगे। आ, देखा जाए तो देखो, हार्मोनल क्रिया है ये एक हमारे जो सेक्स ड्राइव है, जो हमारी बॉडी के अंदर हमारे जो रिक्वायरमेंट है या जो हमारा सेक्सुअल जो अपील है उससे हम कहें तो ये डिपेंड करती है आपके शारीरिक स्वास्थ्य पे, मानसिक स्वास्थ्य पे और आपके हार्मोन्स के स्वास्थ्य पे। यानी तीन एस्पेक्ट हैं जो मिला के तीनों एस्पेक्ट यदि आपके कोऑर्डिनेटेड हैं, ठीक हैं, और तीनों लेवल पे यदि आप बहुत ही हेल्दी साउंड महसूस करते हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली ये चांसेस हैं कि आपकी जो सेक्सुअल लाइफ है या जो सेक्स ड्राइव है, यानी जो सेक्स स्ट्रेंथ है, वो नॉर्मल ही होगी। आजकल बहुत सारे लोग अननेसेसरी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लोड करते हैं इधर उधर से और फिर वो बहुत अटपटे सवाल भी पूछते हैं। पॉसिबल नहीं है हर सवाल का जवाब देना, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों ने ये क्वेरीज रखी तो आज हम इस पर क्लियर आपको आंसर देते हैं। शारीरिक मानसिक आवश्यकता आप इसको कह सकते हैं, हार्मोन्स बेस है ये, और इसके अपने बेनिफिट ये होते हैं कि यदि आपकी देखो रिक्वायरमेंट कम ज़्यादा हो सकती है, सेक्स की अर्ज किसी को हफ्ते में हो सकती है, किसी को महीने में हो सकती है, किसी को डेली बेसिस भी हो सकती है, या डिपेंड करता है ये आपकी एज, डिपेंड करता है ये आपकी हेल्थ, डिपेंड करता है कि आप किस कंडीशन में हैं, और <clears throat> ये हेल्थ को सस्टेन रखने में मदद करता है। लेकिन इसके दोनों एस्पेक्ट होते हैं, यदि बहुत ज़्यादा आप एग्रेसिव हो जाएं इसके लिए और बहुत ज़्यादा आप इस पर फोकस करें, और यदि बहुत ज़्यादा आप इसके बारे में ही पढ़ते रहें, सोचते रहें, देखते रहें, पॉर्न देखते रहें या फिर सेक्स से संबंधित चीज़ों में इन्वॉल्व रहें, तो फिर इसके अपने साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, इसके नुकसान भी होते हैं। यानी कि आपको फिर दूसरी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी, आप ऑब्सेस हो जाओगे बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेके। एक एस्पेक्ट है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि यदि आप इसको नॉर्मल बेसिक आवश्यकता की तरह रखते हैं तो ये एक दिमागी, शारीरिक, भावनात्मक आपका व्यायाम है और ये काफ़ी हद तक तीनों लेवल पे एक इंसान को कोऑर्डिनेटेड करता है, हेल्थ को सस्टेन करने में मदद करता है, आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है, आपके पल्स रेट को रेगुलेट करता है, और आपके जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, जो आपके हार्मोन्स हैं like serotonin, dopamine, testosterone, androgen, estrogen, progesterone, thyroid, FSH, और एल एच, तो ये जो सारे हार्मोन्स हैं इनको कोऑर्डिनेट करने में, रेगुलेट रखने में भी मदद करता है। तो ये एक एस्पेक्ट रहा। दूसरा एस्पेक्ट है कि यदि आप इस चीज़ को प्रॉपरली इन्वॉल्वमेंट के साथ, प्रॉपरली प्यार के साथ, दो लोगों की मर्जी के साथ प्लेफुल करते हैं और इसमें आप पार्टिसिपेट करते हैं, तो आपके ब्रेन के साथ साथ हाइपोथैलेमस के साथ साथ ये आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड्स है और जो पिट्यूटरी ग्लैंड्स का एक कोऑर्डिनेशन और जो लिंक है यानी संबंध है हमारे शरीर से, उसको भी नॉर्मलाइज करता है। यानी आपकी दिल और दिमाग के स्वास्थ्य को रेगुलेट करने में, नॉर्मलाइज करने में आपकी सेक्स क्रिया काफ़ी हद तक मदद करती है और काफ़ी बूस्ट भी करती है। कहा यह जाता है कि यदि आप दिमागी रूप से स्वस्थ हैं आ, तो आप शारीरिक रूप से भी स्वस्थ होंगे, और या यदि आप शारीरिक रूप से स्वस्थ हैं तो दिमागी रूप से भी स्वस्थ होंगे, और यदि आप सेक्सुअली नॉर्मलाइज हैं तो आप दिमाग और शरीर से भी और भावनात्मक रूप से भी आप नॉर्मलाइज ही रहेंगे। तो सेक्स एक हार्मोनल रिएक्शन है, हार्मोनल मेंटल एक्सरसाइज है और ये एक जीवन की बेसिक आवश्यकता भी है। बट इसका नॉर्मल बैलेंस रहना, रेगुलेटेड रहना आपके हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद है, और यदि आप एक्सेसिव इसको कर देंगे तो फिर ये हेल्थ के लिए नुकसानदायक है, इससे एंजाइटी और डिप्रेशन भी हो सकता है। तो ये आ, है BENEFIT OF SEX। वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और कमेंट्स करिए। Thank you very much and take care yourself.